धन को आकरशित करने के वास्तू रहस्या वास्तू एक पारमपरिक भारतिय वास्तुकला अनुशासन है जिसे हमारे आसपास शांती और सद्भाव को बड़ावा देने के लिए कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि वास्तू सिध्धान्तों का पालन करके व्यक्ति धन और सम्रिद्धी को आकर्शित कर सकता है धन को आकर्शित करने के लिए यहां कुछ वास्तू टिप्स दिये गए है अपने घर का मुख्य द्वार उत्तर, पूर्व या उत्तर पूर्व में रखें ये दिशाय वास्तु में धन और सम्रिद्धी से जुड़ी है अपने घर के इशान कोन में फिश टैन क्या फववारा लगाएं ऐसा माना जाता है कि ये धन को आकरशित करता है और सौभाग्य प्रदान करता है अपने घर के इशान कोन में स्वटिक पिरामिड या पिरामिड रखें ऐसा माना जाता है कि इससे अच्छी तरंगे आकरशित होती है और धन में विद्धी होती है विंट चाइम को अपने घर के इशान कोन में लगाना चाहिए ऐसा माना जाता है कि इससे धन में वृद्धी होती है और अच्छे स्पंदन आते हैं अपने घर के इशान कोन में पीले रंग का दीपक्या बत्ती लगाएं ये सफलता और धन लाने वाला माना जाता है अपने घर के ईशान कोन में धन का कोनस थापित करें. इसके पीछे का विचार आपके जीवन में समरिध्धी और प्रचुर्टा लाना है. मनी प्लांट को अपने घर के ईशान कोन में लगाना चाहिए. ऐसा माना जाता है कि यह धन को आकरशित करता है और सौभाग्य प्रदान करता है अपने घर के उत्तर पूर्व में पीतल की एक जोड़ी घंटी लटकानी चाहिए ऐसा माना जाता है कि यह धन को आकरशित करता है और सौभाग्य प्रदान करता है अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा में वाटरफॉल पेंटिंग लगानी चाहिए ऐसा माना जाता है कि ये धन को आकरशित करता है और सौभाग्य प्रदान करता है धन को आकरशित करने के लिए ये कुछ वास्तू टिप्स है ये सुजाव सकारात्मक उर्जा पैदा करके अपने घर में धन और सम्रिद्धी को आकरशित करने में मदद कर सकते है ये ध्यान रखना महत्व पूर्ण है कि यदि आप अभीष्ट परिनाम चाहते हैं तो वास्तू को सही धंक से लागू करने की आवश्यक्ता है ऐसे और जांकारी पूर्ण वीडियो के लिए क्रिपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें